Hello everyone, welcome to today's video. Market लगातार ऊपर जा रहा है, 73,800 डॉलर्स पे bitcoin ने नई ऑल टाइम हाई भी बना ली है। कल डंकन अपग्रेड लॉन्च हुआ फाइनली, एंड कल की वीडियो में मैंने आपसे बोला था कि मार्केट यहाँ पे डंप नहीं करना चाहिए इस अपडेट के कारण, बिकॉज इतना हाइप ही नहीं है मार्केट में, बल्कि लोग बुलिश और हो रखे हैं। तो मार्केट में एक दो परसेंट का पुल बैक आया था, बट उसके बाद वो तुरंत ही बॉट बैकअप हो गया एंड सुबह तक मार्केट फिर से ग्रीन हो गया था। अभी मार्केट थोड़ा सा डाउन है, लेकिन चिंता की बात अभी नहीं लग रही है, but there are some red flags forming in the market. तो क्या होता है कि जैसे ही मार्केट जो है एक सर्टेन पॉइंट पे पहुंचता है तो बहुत सारे रेड फ्लैग्स हमें दिखने को मिल जाते हैं एंड वो रेड फ्लैग्स इवेंचुअली मिलके मार्केट को गिरा देते हैं। तो वो रेड फ्लैग्स मैं आपसे डिस्कस करूंगा, इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। लास्ट टाइम क्या हुआ था इनके कारण वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इसके अलावा मार्केट आज के वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि यार प्रॉफिट बुकिंग कैसे करनी है। तो 2022 से बहुत सारे लोग हमारे साथ इन्वेस्ट कर रहे हैं and they are up like insane amount, four five x ten x portfolio हो चुका है। तो यार थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग 22 मिड 2023 वाले बायर्स को भी आई थिंक यहाँ पे कर लेनी चाहिए। तो उसका प्लान थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो इस तरीके से वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो make sure to hit the like button, subscribe if you are new here, क्योंकि सब्सक्राइब करना is totally free and you are making money every day subscribing to Crypto Jargon. Let's go to the screen and start today's update. तो स्टार्ट करते हैं bitcoin के फोर आवर के चार्ट से एंड यहाँ पे हमने थोड़ा चेंज किया ड्राइंग में, एक चैनल हमें दिखा है एंड इस चैनल के थ्रू ही हम bitcoin को अब जो है ट्रैक कर रहे हैं। आपको याद होगा लास्ट टाइम हमने इस ट्रेंड लाइन के बतौर फिफ्टी एक्स के लॉन्ग्स लिए थे जब मार्केट डंप किया था यहाँ पे। तो इसी ट्रेंड लाइन को और ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को हम कंटिन्यू करेंगे। You can make this on your own chart. Four hour के टाइम फ्रेम पे जाके इन लाइन्स को आप जो है आपस में मिला दीजिए और आपको चैनल मिल जाएगा। तो इस चैनल के ऊपर वाले हिस्से में जब भी bitcoin जा रहा है तो समझ लो वहाँ से डंप के चांसेस बढ़ रहे हैं एंड जैसे ही नीचे जा रहा है मतलब वहाँ से बाउंस के चांसेस बढ़ रहे हैं। बीच बीच में थोड़े सपोर्ट रेजिस्टेंस भी आ रहे हैं, उनको आप उस हिसाब से ही फॉलो करिए। अब bitcoin यहाँ पे ज़्यादा मूव किया नहीं है कल से। अगर हम वन डे का टाइम पीरियड यहाँ पे लगा दें तो यहाँ पे कुछ खास चेंज नहीं आया। मार्केट यहाँ से ऊपर गया, उसके बाद इधर ही खड़ा है। तो आज कुछ खास चेंज नहीं हुआ है मार्केट में, वॉल्यूम भी ऑलमोस्ट सूख सी गई है। तो मार्केट जो है किसी चीज़ का वेट कर रहा है एंड वो चीज़ क्या है, लेट्स टॉक अबाउट दैट. तो वो चीज़ है एनवीडिया का G T C 2024 conference and ये कॉन्फ्रेंस 17 मार्च से 21 मार्च के बीच में होगा एंड एक्सपेक्टेड है इस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारी अनाउंसमेंट्स होने वाली हैं जो इवन bitcoin से लेके एस पी एक्स इन सबको असर करेगी एंड बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। काफ़ी सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स के फाउंडर्स भी इसमें स्पीक करने वाले हैं, तो बहुत सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स पे भी हमारी नज़र रहेगी। इस कॉन्फ्रेंस को अगर आप लाइव देखते हो तो बहुत सारे ब्रेकआउट जो है कैच कर सकते हो एंड अगर आप न्यूज़ को ढूंढते हो, आप देखते हो कि क्या यहाँ पे ये एक्स वाई जी बंदा इस प्रोजेक्ट का इस कॉन्फ्रेंस में कुछ अनाउंस करने वाला है, तो आप अर्ली बाय करके भी अच्छे ब्रेकआउट्स बना सकते हो। मुझे काफ़ी सारी ये न्यूज़ मिल रही है and I am trying to give calls according to that. तो hopefully you are in the Telegram group and catching those calls. तो टीजी से आ है, let's go to the TG and see कि कल क्या हुआ था, क्योंकि यार मैं जो मैसेजेस करता हूँ ना वो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत सारे लोग पैनिक करने लग जाते हैं। अगर मैं बोलता हूँ मैं लॉन्ग्स क्लोज कर रहा हूँ तो लोग कंफ्यूजन होकर मुझे मैसेज करने लग जाते हैं कि ये भी क्लोज करना है, ये भी क्लोज करना है। तो आप समझ लीजिए तो बेसिकली क्या होता है कि जब मैं अभी सो रहा होता हूँ ना, तो मैं यूजुअली अपने लॉन्ग्स क्लोज कर देता हूँ या फिर मैं स्टॉप लॉस लगा के रख देता हूँ। तो मैंने कल ये मैसेज आया था कि closing all longs that are in profit और ब्रेक इवन, क्योंकि मार्केट का पुल बैक लिया था, राइट। तो उससे पहले हम यहाँ पे क्लोज वोज करना स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद इथीरियम डंकन अपग्रेड लाइव हुआ, कुछ खास हुआ नहीं। फिर मैंने आपसे ये चार्ट शेयर किया था जिसको हम थोड़ी देर में बात करेंगे, इंपॉर्टेंट चार्ट है। एंड मैंने कुछ डिप एंट्रीज लगाई थी एंड यहाँ पे मैंने बताया था कि पैनिक मत करो। मैंने डॉट, बिग टाइम, एटम और लिंक का लॉन्ग जो है अभी भी ओपन रखा है। इसके बाद हमने फैंटम का लॉन्ग जो है एक बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया था। दैट्स इट, यही हुआ था कल। आज सुबह अगर हम देखेंगे तो हमने प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करी, डॉट में हमें प्रॉफिट हो गया था, हमें लिंक में प्रॉफिट हो गया था। ये मैंने आपको कल की वीडियोस में दिया था, तो अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी, subscribe and turn on the notification. Big time हमारा अभी भी लॉस में है, एटम ऑल्सो प्रॉफिट में गया, चौदह डॉलर तक उसने टच कर लिया था। तो यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट है। तो हमने एटम वैसे 13.4 से लिया था, इन-, इन्होंने 13.7 से लिया है, फाइव एक्स पे 13% प्रॉफिट है, तो hopefully book that. And बेंडॉग मैंने आपको लाइव में बताया था पॉइंट जीरो टू फाइव चल रहा था, ऑलमोस्ट डबल ये भी होने वाला है। एंड इसके बाद फैंटम का लॉन्ग है जो अभी भी ओपन है एंड यहाँ पे रीटेस्ट से बाउंस इसको मिलने लग गया है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम मेनली ट्रैक कर रहे थे कल के टीजी अपडेट्स में। तो टीजी ज्वाइन कर लीजिए for regular updates on the market, right. अब मार्केट में क्या चल रहा है, आज के क्या प्रेडिक्शंस हैं, आज क्या हो सकता है मार्केट में, ये देख लेते हैं। तो bitcoin अभी जो है इस एरिया में है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, ना मार्केट में वॉल्यूम है। बट अगर हम क्रिप्टो क्वांट में जाते हैं तो हमें यहाँ पे ओवरऑल इमेज मिल जाएगी कि मार्केट कैसा चल रहा है। तो एक्सचेंज के रिजर्व जो हैं लो सेलिंग प्रेशर पे चल रहे हैं, उस साइड से हम गुड हैं। एक चीज़ है जो यहाँ पे ऑरेंज है, that is the miner position index. तो मैंने आपको कल शेयर किया था chart, miners are selling right now. इसके अलावा ये सब चीज़ें हमारी ज़्यादा मैटर नहीं करती है, फंडिंग रेट्स भी गुड हैं। एंड यहाँ पे लॉन्ग टर्म होल्डर्स की हाई मूवमेंट हो रही है, इसको अभी हम करते हैं बात। आर एस आई हमारे पास अच्छा नहीं चल रहा है, ओवरबॉट है मार्केट। ये सब चीज़ें जो है bitcoin में चल रही हैं। तो these are the red flags जिनके बारे में हम बात कर रहे थे कि माइनर की एक्टिविटी क्या चल रही है, लॉन्ग टर्म होल्डर्स की एक्टिविटी क्या चल रही है। तो हमें ये इनसाइट वाला आर्टिकल मिलेगा, इसको हम थोड़ा पढ़ते हैं because this will show us some red flags, some green flags in the market. तो यहाँ पे bitcoin का लॉन्ग टर्म होल्डर्स का अक्यूमुलेशन अभी चल रहा है, अकॉर्डिंग टू दिस अक्यूमुलेट कर रहे हैं अभी भी। एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो है अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से दिखता है। अकॉर्डिंग टू दिस अभी एक्यूमुलेशन बढ़िया चल रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब मार्केट टॉप ऑफ करने लगा था तो डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से वर्क किया था। ये अप्रैल का टाइम है एंड जब मार्केट बिल्कुल एग्जैक्ट टॉप बनाया था तो यहाँ पे एक पीक हुआ था, लेकिन ये कंपेरेटिवली काफ़ी लो था, लेकिन ये इन्हीं लेवल्स पे था जिन पे अभी करंटली है। This might have not happened, लेकिन दिस इज बट यहाँ तक हम पहुँच गए हैं जो कि नवंबर 2021 का था। तो थोड़ा सा रेड फ्लैग है, थोड़ा सा आपको रखना है इसको दिमाग में। इसके अलावा second thing is net unrealised profit. Unrealised profit कितना है, तो profit is about to cross the yellow line that can last for months, meaning most of the supply is in profit. 99% लोग जो हैं अभी प्रॉफिट में है, केवल वही लोग लॉस में है जिन्होंने सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स के बाद bitcoin खरीदा होगा। जब बहुत सारे लोग जो है प्रॉफिट में आ जाते हैं ना, तो मार्केट के लिए this is not a good sign. अगर आप यहाँ पे देखते हो कि नेट अनरियलाइज्ड प्रॉफिट कहाँ पे था, तो ये एरिया जब था तो हमारे पास ये वाला डंप आया था। जब हम वापस से इस येलो लाइन के पास आए थे तो हमारे पास ये वाला डंप आया था। इसके अलावा जब हम यहाँ पे आए थे, आप देख सकते हो ये वाला डंप आया था। तो this is a very important metric, क्योंकि अगर बहुत सारे लोग अनरियलाइज प्रॉफिट में है, मान लो मेरे पास एक करोड़ रुपए का पोर्टफोलियो था वो मेरा पाँच करोड़ हो गया है, तो मैं ऑब्वियसली यार प्रॉफिट लूँगा, एक करोड़ लूँगा, दो करोड़ लूँगा, पाँच करोड़ शायद ना लूँ, दो तीन करोड़ तो लूँगा ही, राइट। तो यहाँ पे सेलिंग का वो प्रेशर बना सकता है। तो this is coming to the yellow line, I think बहुत ही क्लोज है, तो बहुत जल्द जो है प्रॉफिट बुकिंग मार्केट में होने वाली है। तो I don't think ये, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। These are important metrics and आपको किस तरीके से पता चलेगा कि यार अभी मुझे एग्जिट करना है, कल गिर जाएगा, तो वो मैं आपको बताता हूँ अभी। तो इसके बाद हमारा थर्ड चार्ट है which is the B T C open interest and this chart was posted on March twelfth. तो थोड़ा ओपन इंटरेस्ट का डेटा अलग हो सकता है। तो ओपन इंटरेस्ट एकदम पीक पे था उस टाइम पे। अगर हम करेंटली इसको देखें कि क्या चल रहा है चार्ट, तो ओपन इंटरेस्ट करंटली इतना ज़्यादा एक्सटेंडेड है इससे। अगर आप ओपन इंटरेस्ट को कंपेयर करते हो नवंबर के आसपास से, तो ऑलमोस्ट सेम ही डिस्टेंस पे है ये दोनों प्राइस और इससे। This is a very important delta जो मैटर करता है। हमने पहले भी ओपन इंटरेस्ट डिस्कस किया है, जब भी ये प्राइस से ज़्यादा हो जाता है ना तो उस टाइम पे यूजुअली मार्केट क्रैश करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, पहले भी हमने आपको दिखा दिया था। And this is another thing जो कि हमें काफ़ी सिमिलर लग रही है नवंबर 2021 से, which is not necessarily a sign of market crash, लेकिन which is a good sign of कि यार थोड़ा सा प्रॉफिट तो यार हम यहाँ पे बुक कर लेते हैं। इसके बाद सप्लाई एंड प्रॉफिट है, तो this is very similar to unrealised profit. तो these are some important metrics जो मैं आपको दिखाना चाहता था, बिकॉज लोग क्या है कि अंधा बुल मार्केट समझ रहे हैं, तो सोच रहे हैं कि हर चीज़ में पैसा बन जाएगा, पैसा डालेंगे बन जाएगा, वो बन जाएगा, right. But sometimes you need to book some profits, क्योंकि यार प्रॉफिट ही नहीं होगा तो मार्केट में टाइम पास करने थोड़ी आ रहे हैं, राइट। तो अगर आप 2022, 2023 मिड वाले बंदे हो तो आई थिंक आपको 30% इन कैश अभी आ जाना चाहिए, बाकी वाले होल्ड कर सकते हैं। Market will go up, but market में जो पुल बैक आएगा ना उसकी बाइंग के लिए मैं थोड़ा बहुत यहाँ पे एग्जिट कर रहा हूँ दोबारा से। मैंने पहले भी आपको ये बताया हुआ है कि यस, मैंने लास्ट टाइम भी ऐसा करा था, उस टाइम पे भी 2-3 दिन बाद पुल बैक आया था, लेकिन आया था and we were saved from it. तो यहाँ पे मैं अब ट्राई कर रहा हूँ कि ज़्यादा लॉन्ग्स ना लूँ, ठीक है। एक, एक टाइम होता है जब आप जो लॉन्ग खोलो सारे प्रॉफिट में जाते हैं, एक टाइम होता है कि आपको केवल सेफर लॉन्ग्स लेने होते हैं, और एक टाइम होता है जब आपको लॉन्ग्स ही नहीं लेने होते हैं। तो अभी हम सेफर लॉन्ग्स वाले एरिया में हैं एंड जिससे हम आते हैं फैंटम की साइड। तो फैंटम का हमने लॉन्ग दिया था आपको, उसको एक बार देख लेते हैं। तो फैंटम कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्राइस चल रहा है इसका, एंड फैंटम ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद रीटेस्ट करने आ रहा है। एंड फैंटम का एसएल जो है हम यहाँ पे लेके चलेंगे 8469 के नीचे अगर कैंडल क्लोज होता है तो वहाँ पे मैं इसको एसएल मान के बंद कर दूंगा, जितना भी लॉस चल रहा होगा। बिग टाइम को मैं अभी भी ट्रैक कर रहा हूँ, कुछ खास उसमें है नहीं, सपोर्ट अभी मेंटेन कर रहा है, जैसे ही सपोर्ट ब्रेक होगा उसके बाद हम उसको एग्जिट कर लेंगे। इसके अलावा एटम डॉट वगैरह होपफुली आप अपने हिसाब से हैंडल कर लोगे, वो तो प्रॉफिट में ही है। इसके बाद बात करते हैं बाइंग क्या करें। तो बाइंग के लिए सबसे पहले एक्सकैड है। तो एक्सकैड को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ पहले भी कि बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स ने इस पर इन्वेस्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे इसको ऑब्वियसली पंप करवाया जाएगा। आपने देखा होगा ट्विटर पे बहुत सारे लोग एक्सकैड के बारे में बातें कर रहे हैं, तो this is the reason. And यहाँ पे हम 1.7 से 1.92 के आसपास जो है इसको बाय करेंगे। अब ये कोई बुरी बात नहीं होती है कि इन्फ्लुएंसर्स के बारे में बात करें, बल्कि अच्छी बात होती है, कम्युनिटी थोड़ी स्ट्रॉन्ग होती है। तो यहाँ पे हम इसको बाय करेंगे। तो जो मैं एंट्री पॉइंट्स दे रहा हूँ उन्हीं एंट्री पॉइंट्स पे हम स्टिक करते हैं। सीएमपी पे आप चाहे तो कर सकते हो फोमो एंट्री, लेकिन हमारे पास एक्सकैड ऑलरेडी है, हमने इसको ब्रेकआउट से पहले यहाँ पे बाई किया था हमने, ये चार्ट आपसे स्टडी करवाया था लाइव में एंड उसके बाद हमने इसको बाई किया, तो हम तो प्रॉफिट में हैं। तो आप चाहे तो अभी सीएमपी से लेके यहाँ तक पे बिल्ड कर सकते हो position. I think it should pump soon. इसके अलावा है पाइथ, तो पाइथ अभी जो है एक्सटेंड हो गया है, हमने इसको अच्छा खासा इस पर हमने लॉन्ग भी कैच किया था, हमने इसको 0.3 के नीचे बाई किया था, थ्री एक्स ऑलमोस्ट हम इस पर टच करके आए, 0.94 तक ये गया था। पुल बैक ले रहा है अभी, तो पुल बैक पे हमारा एरिया रहेगा 80 टू 78 के बीच में to build another long. Why am I saying this? Because Pyth क्या है, लिंक का कंपेटिटर है, सेम एरिया में ये लोग आते हैं, सेम टाइप का ओरेकल वाला काम ये करते हैं। एंड लिंक जो है अभी मार्केट में पंप कर रहा है, it did break out to 22.9। And आपको याद होगा जब हम लिंक को बाय कर रहे थे आठ डॉलर के आसपास, जब हम उसको बाय कर रहे थे तेरह चौदह डॉलर पे, मैंने आपको बोला था कि twenty five dollar Link is almost a guarantee and अभी भी इट्स ऑलमोस्ट अ गारंटी। तो ट्वेंटी फाइव डॉलर्स का लिंक का मेरा टारगेट अभी भी जिंदा है एंड दिस इज पंपिंग। तो इसका मतलब क्या है कि Pyth will also pump, right. तो इसको हम ध्यान में रखेंगे। पाइथ अभी पुल बैक ले रहा है तो पुल बैक पे हम उसको उस एरिया में पिक करेंगे एंड लिंक के पंप के बाद हम उसको बाय करेंगे। इसके अलावा सेम चीज़ मैंने आपको कल बोली थी, हमने डॉट और के एस एम को एक्सटेंसिवली डिस्कस किया था कि भाई डॉट के एस एम का क्या रिलेशन होता है, मल्टीपल टाइम्स मैं आपको बता चुका हूँ। तो के एस एम ने जो है अच्छा पंप किया था, डॉट कल पंप नहीं हुआ था तो हमने डॉट पे पोजीशन बिल्ड किया था, उसी से हमें जो है प्रॉफिट हो गया था। अभी हमें क्या देखने को मिला है, डॉट जो है पंप कर रहा है, इलेवन पॉइंट सेवन पहुँच गया, कल ग्यारह डॉलर था एंड अच्छा खासा ऊपर चल रहा है। इसको हम फोर आवर्स के टाइम फ्रेम पे ब्रेक करते हैं, आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे ब्रेकआउट किस तरीके से हुआ है। आप देख सकते हो एक गड्ढे वड्ढे बने हुए हैं, तो यहाँ पे रीटेस्ट के लिए आएगा ये इलेवन डॉलर्स के आसपास शायद। तो अगर आपने मिस कर दिया you can take an entry there. इसके अलावा ओपी की बात करते हैं तो ओपी यहाँ पे आ गया सपोर्ट पे, इसने अच्छा खासा पूरा डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया है। तो 4.2 से 4.1 के बीच में आप थोड़ी सी एंट्री यहाँ पे बिल्ड कर सकते हो। मार्केट अगर स्टेबल रहता है तो it should pump from here, अगर नहीं रहता है तो 3.7 3.6 के आसपास आएगा, वहाँ पे और एंटर कर लेंगे, राइट। तो इस तरीके से प्लान है। तो करंटली क्या प्लान हम कर रहे हैं बेसिकली मार्केट में, सो मार्केट जो है काफ़ी ओवर एक्सटेंड हो चुका है अभी, ऑल दो लिक्विडेशन मैप हमें इतना ज़्यादा नहीं दिख रहा है, उसको अभी बात करते हैं, but eventually there will be a final pump and market जो है डंप करेगा, जो कि मुझे लग रहा है एनवीडिया की कॉन्फ्रेंस के आसपास होना चाहिए। तो उसके लिए हम बेसिकली यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं, we are putting the entry such that कि जो सपोर्ट पे है वो बाउंस करके हमें इमीडिएट प्रॉफिट भी दे दें, एंड अगर वो नहीं भी बाउंस करते हैं तो वो अच्छे कॉइन्स हैं, तो अगर वो नीचे भी गिरते हैं तो हम नीचे वाले एरिया पे उसको डीसीए करें एंड नेक्स्ट पंप की तैयारी करें। दोनों साइड से हम जो है सेफ रहेंगे। Hopefully I am making sense to you. इसके अलावा हम बात करते हैं लिक्विडेशन मैप्स की। लिक्विडेशन मैप्स को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं तो आप देख रहे हो बराबरी पे चल रहे हैं लॉन्ग और शॉर्ट, तो इसका मतलब है कि फ्लैश क्रैश मार्केट में नहीं आएगा। फ्लैश क्रैश तभी आता है जब एक साइड की एक्सटेंशन ज़्यादा हो जाती हैं। अब एक चीज़ का हमेशा याद रखना कि आप लिक्विडेशंस कितनी हो रही है, रोज़ सुबह उठ के एक बार देख लो जब भी मार्केट आपको लगे कि शेकी है, तो यहाँ पे लिक्विडेशन ज़्यादा नहीं हुई है। जिस दिन ये ट्वेंटी फोर आवर रेक्ट हमारा सात सौ मिलियन के ऊपर चला जाएगा, वन बिलियन के आसपास होगा, उस दिन आप समझ जाना कि मार्केट में एक बहुत बड़ा रिवर्सल आ चुका है या फिर आने वाला है, तो उस टाइम पे आपको ज़्यादा केयरफुल रहना है। अब reversal is the main thing जो हमें देखना है, because reversal जब आता है तो लोग क्या करते हैं कि लॉन्ग ओपन करके रखते हैं, उस पर मार्जिन ऐड करते रहते हैं ताकि हम लिक्विडेट ना हो जाए, एंड वहाँ पे लोग जो है अपना सारा कमाया हुआ प्रॉफिट लूज कर लेते हैं। तो please keep that in mind. इसके बाद फाइनली बात करते हैं एप टर्मिनल की। तो एप टर्मिनल मैंने आपसे कल एप टर्मिनल मैंने आपसे कल शेयर किया था। तो एप टर्मिनल बेसिकली एक आईडीओ लॉन्च पैड है, जस्ट लाइक सी डी फाई, लेकिन एप टर्मिनल की एक खासियत है कि एप टर्मिनल का रिकॉर्ड सबसे बेस्ट रहा है अभी इंडस्ट्री में। ये हर प्रोजेक्ट को नहीं उठाते हैं, ये केवल उन प्रोजेक्ट्स को उठाते हैं जिन पे सबसे ज़्यादा पोटेंशियल होता है। There are the performances of some of the ape terminal projects. तो थ्री हंड्रेड एक्स जो है सतोशी वी एम गया था अपने आईडीओ प्राइस से, इसका जो ऑल टाइम हाई था उसकी कैलकुलेशन ये बता रहे हैं। ए I T protocol आया था फिर सिक्सटी एक्स गया था, फॉरगॉटन आया था ट्वेंटी फोर एक्स था, इंस्पेक्ट ट्वेंटी थ्री एक्स गया, बीओबल फिफ्टीन एक्स गया, R T almost ten x गया है, lens moon mix mob, D chat ये भी अच्छा खासा रिटर्न दिया है। तो almost all of them very good R O I. So ape terminal IDO platform है, इस पर आप जाके चेकआउट कर सकते हो कि ये लोग ये लोग नेक्स्ट क्या लॉन्च कर रहे हैं। इनको ट्विटर पे आप फॉलो कर सकते हो, देख सकते हो कि ये लोग जो है किन किन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, किन किन प्रोजेक्ट्स को ये लोग लिस्ट कर रहे हैं। इसके लिए आप इनकी website ape terminal dot I O पर जा सकते हैं एंड लॉन्च पैड को खोल सकते हैं। तो बहुत सारे लोग जो है आईडीओ में इंटरेस्टेड रहते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता यार पार्टिसिपेट कैसे करें। आपको बेसिकली लॉन्च पैड की वेबसाइट पे जाना होता है, जो भी आईडीओ लॉन्च पैड होगा, C D five, ape terminal, जो भी आप यूज़ करना चाहते हो, उसके बाद आप कनेक्ट करोगे यहाँ पे वॉलेट को एंड फिर उसमें इनके पर्टिकुलर टोकन्स होते हैं, उनको आपको होल्ड करना पड़ता है सर्टेन लिमिट तक, एंड then आप जो है आई I P O की तरह अप्लाई कर सकते हो, फिर आपकी किस्मत के हिसाब से आपको मिल जाता है। तो अभी बी फाइव लैब्स का आने वाला है, आप डायरेक्ट पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से आप पार्टिसिपेट कर सकते हो किसी भी आईडीओ प्लेटफॉर्म पे। सीधा जाना है, अगर वो कोई टोकन रिक्वायरमेंट स्टेकिंग मांगते हैं तो वो करो and then you can just participate. But इसमें चांसेस ऑफ गेटिंग थोड़े स्लो होते हैं, बट जिनको मिल जाता है आप देख सकते हो रिटर्न्स, मैंने आपको दिखाया किस तरीके रिटर्न्स होते हैं। And that is it for the video guys. आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया कि मार्केट आगे क्या करने वाला है। हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं बहुत सारे रेड फ्लैग्स जो है मार्केट में धीरे धीरे दिखने लग गए हैं, तो that can eventually lead to a breakdown of the market. Since market में जो है इंस्टीट्यूशन घुस गए हैं तो थोड़ा सा डिफरेंट है मार्केट लास्ट टाइम से, and these stats might not work but better be safe than sorry, specially अगर आप बाईस और तेईस से इन्वेस्ट कर रहे हो। इसके अलावा मैंने आपको बाइंग पॉइंट्स दिए कुछ अच्छे कॉइन्स के, उन पॉइंट्स पे हम फोकस रखेंगे। उनके हमने आपको दो टाइप के बाइंग पॉइंट्स दिए हैं, एक बाइंग पॉइंट्स है नॉर्मल पुल बैक, एक बाइंग पॉइंट्स है इनकेस मार्केट बहुत ज़्यादा क्रैश करता है। दोनों में हमें एक अच्छा प्राइस पॉइंट मिल जाएगा। बाकी यूएस मार्केट ओपन करने वाला है थोड़े टाइम बाद, फ्यूचर्स आर ग्रीन, तो होपफुली मार्केट थोड़ा अच्छा डिसेंटली ऊपर जाएगा। एनवीडिया कॉन्फ्रेंस का हम जो है मेनली वेट कर रहे हैं because that can really change the market. That is it for today's video guys. Make sure to hit the like button and subscribe if you are new here. I will see you in the next video.
Hash से कैश और उसी कैश से हैश, मुझको चाहती स्ट्रॉन्ग वीड नाले कैश द सैश। मुझे याद न बीती रात और कल की बात, मेरी बला से सारे पहुंचे भाड़। ये।